से दोस्तों आज हम बात करेंगे medial epicondylitis के बारे में medial epicondylitis is koni के अंदर की तरफ जो आपकी प्रमेनस होती है इसको medial epicondylitis बोलते हैं और इसके आज पास अगर आपको दर्थ हो जाता है तो इसको medial epicondylitis बोलते है medial epicondylitis एक overuse syndrome है इसका मतलब यह है कि अगर बार-बार आप koni से और khalai से जादा heavy काम कर रहे है तो यह तकलिफ हो सकती है साथ ही यह तकलिफ कुछ particular sports person को भी हो सकती है जैसे अगर आप golf कहल रहे हैं तो भी हो सकती है इसलिए इसको golfers एलगो बोलते है कई बार racket sports tennis badminton खेलने से हो सकती है कई बार rowing जैसे sports खेलने से हो सकती है कई बार और कोई sports खेलने से भी हो सकती है अगर आप कुछ bowling कर रहे हैं यह कुछ चीज throw कर रहे हैं तो भी यहाँ पर आपको दर हो सकता है जो medial epicondylitis का लक्षन हो सकता है यह तकलीप आम तोर पे महिलाओं में जादा देखी जाती है और 40-60 वर्ष के उबर में जादा देखी जाती है यहाँ पर जो मैं बोल रहा हूं कोनी के अंदर की साइड पे एक हभी का जो उभार होता है इसको medial epicondylitis और यह medial epicondylitis पाँच मांसपेशियों का उदय होता है मतला यहां से पाँच मांसपेशियों जाती है पहली मांसपेशी प्रोनेटर्टीरिस बोलते हैं दूसरी मांसपेशी फ्लेक्सर करपाई रेडियालिस तीसरी पामयरिस लॉंगस चौथी फ्लेक्सर डिजिटोर्म सुपरफिशलिस और पाँच मांसपेशी फ्लेक्सर करपाई अल्लारिस यह पाँचो मांसपेशियों एक कॉमन ओरीजिन बनाती है जो जरी बन तीन सेंटीमिटर का होता है और वो medial epicondylitis पाँच होता है तो अगर आप कोई भारी काम जो आप लगातार उसको करते रहते हैं तो यहाँ पे दर्ग आ जाता है जिसे हम medial epicondylitis या goal first elbow कहते हैं यह तकलीप आपको अगर मुटापा है, diabetes है अगर आप smoke करते हैं और एक particular activity, repeated activity आप जादा से जादा यह कि कामा आप बार-बार कर रहे हैं तो उसके करण हो सकता है यह तकलीप अगर आप कलाई को मोडेंगे और कलाई को अंदर की तरह कुमाएंगे जिसको कलाई का flexion, wrist का flexion और pronation बोलते हैं तो बढ़ जाएगी मतलब अगर यह movement और यह movement कर रहे हैं तो यहाँ पर जो तकलीप मीडिय लगे खड़ादा इसके वह बढ़ जाती है तो कलाई का heavy activity से यह, कलाई के भारी काम से यह तकलीप बढ़ जाती है अब इसके लिए दो तरह के test की जाते हैं जिसको active golfer's elbow test बोलते हैं और passive golfer's elbow test बोलते हैं इस तरह से turn करते हैं तो दर्द जो है, आपके रापके कोनी के अंदर की तरह बढ़ जाता है इसको positive golfer's elbow test बोलते हैं एक passive test होता है, passive golfer's elbow test उसमें आप कोनी को सीधा रखते हैं और कलाई को extend करते हैं इस तरह से, और आपके जो दर्द है वह बढ़ जाता है तो इसको पैसिव गॉल्फर्स एल्बो टेस्ट गोल अगर आपको गॉल्फर्स एल्बो की तक्लिफ डाइग्नोस होती है तो इसका इलाज बहुत ही आसान है इसके लिए कुछ सूजन कम करने की और कुछ दर्द कम करने की हम दबाई भी देते हैं और कि पैसनली कुछ पैसेंट को हम एल्बो स्प्लिंट देते हैं जिसमें एल्बो को कौनी को सीधा रखा जाता है साथ ही साथ कुछ ट्यूब वगेरा भी दे सकते हैं बरक का सेख हम कर सकते हैं जिससे आपकी जो तकलिफ है उसमें आपको राहत मिलेगी साथ ही साथ हम अगर सब कुछ करने के बाद दर्द में अराम नहीं बिलता है तो कुछ local injections दिये जा सकते आम तौर पे steroid injection दे आते हैं, परियार्प injection या पिर prolotherapy भी कुछ cases में दी जा सकते आम तौर पे इस condition में operation की कोई surgery की requirement नहीं होती है बहुत ही rare cases में हम एक surgery करते हैं जिसमें हम जो flexor origin उसको निकाल देते हैं और epicondyle का थोड़ा साथ कर देते हैं जिससे यह तकलिफ ठीक हुजा दाती है यह करने की requirement usually 2-3% patient में ही पढ़ती है आम तोर पर यह surgery करने की आप शक्ता नहीं पढ़ती है तो मैं संख्यव में कहना चाहूँगा कि अगर आपको कौनी के अंदर की तरफ दर्थ है और अगर दर्थ कलाई के अंदर की तरफ और कलाई को घुमाने से बढ़ता है तो यह medial epicondriitis हो सकता है अगर ऐसा है तो अपने चिकित सक अपने orthopedic surgeon से परामश में धन्मेबास